भारत की धरती से क्रिकेट के ऐसे कई महानतम बल्लेबाज पैदा हुए हैं जो विश्व पटल पे अपने बल्लेबाजी की छाप छोड़ गए हैं ऐसा है ये भारती बल्लेबाज इन दिनों भारत में हो रहे घरेलू मैचों में सांदार परदर्सन कर रहा है और अपने बल्लेबाजी से पूरे विश्व क्रिकेट में तहलका मचा दिया है यह बल्लेबाज एक दिवसी मैचों में बल्लेबाजी करते हुए लगातार पांच मैचों में पांच सतक लगा चुका है और इन पांच सतकों में एक दोहरा सतक लगा कर भारतिये टीम के 20 फोटक बनने बाज रोहिश सर्मा के कद्वेशी मैचों में सरवादिक 264 रन बनाने के रिकार्ट को भी तोड़ दिया है और साथ ही में भारतिये टीम के रन मसीन के नाम से प्रसिद्ध खिलाडी बीराट को अलिके लगातार चार मैचों में चार सतक लगाने के रिकार्ट को भी तोड़ दिया है और इस खिलाडी ने अपने परदर्शन के दम पे दुनिया के गई ऐसे क्रिकेट के रिकाड को भी तोड़ दिया है जो लोगों को अब तक नामुंकिन लगता था तो दोस्तों कोन सा भारती खिलाडी है जो विश्व क्रिकेट में अपनी बल्लेबाजी से संसनी मचा चुका है जानने के लिए वीडियो के अंतक बने रहे जी हा दोस्तों इस भारती खिलाडी का नाम है नरायन जगदीशन जो तमिलाडू राज से घरेलू क्रिकेट खेलते हैं और इन दिनों भारत में हो रहे बीजय हाजारे ट्राफी में तमिलाडू की ओर से खेलते हुए नरायन जगदीशन ने लगातार 5 मैचों में 5 सतक लगाकर भारतीय टीम के रन मशीन बीराट को हली के साल 2008 और 2009 के सीजन के बीजय हाजारे ट्राफी में लगातार 4 सतक लगाने के रिकार्ड को भी तोड़ दिया है और इन 5 सतकों में एक 12 सतक लगाकर अरूरांचर परदेश के साथ खेलते हुए नरायन जगदीशन ने 141 गेंदों पे 277 रन की बेहतरीन पारी खेलकर रोहिस सर्मा के एक द्वेसी मैचों में सरवादिक 264 रन मारने के रिकार्ट को भी तोड़ दिया है और इस पारी के बाद लिष्ट एक क्रिकेट में सरवादिक रन बनाने के रिकार्ट भी नरायन जगदीशन ने अपने नाम कर लिया है और जगदीशन की इस 270 रनों की पारी की बदावलत इनकी टीम ने 2 विकेट के नुक्सान पे 506 रन बनाकर वर्ल्ड रिकार्ट बनाई है करना चाहिए या नई कमेंट में अपनी राय दे और इसी तरह के क्रिकेट से संबंदी थर छोटी बड़ी जानकारी के लिए क्रिकेट चैनल को सब्सक्राइब करें नोटिफिकेशन का बेल आइकन जरूर दबाए धरन्यवाद